इस खूबसूरत से रशल प्लांट के साथ आप सभी मित्रों का मैं बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अपनी इस छत बगिया में। फ्रेंड्स, आप सभी को मेरा सादर प्रणाम। आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे से होंगे, खूब सारी गार्डनिंग कर रहे होंगे और स्वस्थ और मस्त होंगे। और स्वस्थ और मस्त तो बिल्कुल रहना ही है, क्योंकि हम प्रकृति के इतने नज़दीक जब रहते हैं तो स्वतः ही हमारे अंदर वो बात आ जाती है, वो ताज़गी आ जाती है। तो बिल्कुल ये आज रशियल प्लांट से अपनी वीडियो की शुरुआत कर रही हूँ। देखिए, इसे फायर क्रैकर्स भी कहा जाता है फ्रेंड्स, और ये प्लांट मेरा कटिंग के माध्यम से तैयार हुआ है। इसी के बगल में फायर क्रैकर्स का एक प्लांट रखा गया था, उससे इसमें थोड़ा सा इसकी एक टहनी वहाँ पर चली गई थी, तो उससे ही इसका प्रोपगेशन हो गया। और देखिए इतनी अच्छी ग्रोथ और इस तरह के बिल्कुल जैसे लटकते से सितारे हों, तो इस तरीके से flowers इसके होते हैं, बहुत ही खूबसूरत जो लगते हैं। उससे आगे देखिए सदाबहार, ये वेरीगेटेड है। तो आज मैं आप सभी को अपनी बगिया में खिलने वाले फूलों को दिखाने वाली हूँ कि फ्रेंड कौन-कौन से फूल मेरी बगिया में खिल रहे हैं। तो ये देखिए, ये मेरे पिछले वर्ष के प्लांट है जो मैं बचाने में सफल हुई हूँ, क्योंकि सदाबहार जो वेरीगेटेड जो वैरायटी होती है वो बहुत सेंसिटिव होती है। बहुत ज़्यादा बारिश इसके ऊपर पड़े या ऊपर से इसमें हम वाटरिंग कर दें तो इसको फंगस की प्रॉब्लम होकर ये डाई हो जाता है। तो मैंने इन दोनों प्लांट को बचाया। उससे आगे गजानिया के रंग आप देख सकते हैं। ये एक ही मैंने ट्रे प्लांटर है, इसमें मैंने ये तीन तरह के रंग गजानिया के लगाए हैं। आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर फ्लावरिंग इन सभी में चल रही है। तो गजानिया के लगभग मेरे पास अब भी छः से सात प्लांट्स मेरे पास अब भी बचे हुए हैं और बहुत अच्छे से ये फ्लावरिंग कर रहे हैं विभिन्न रंगों में, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। और फ्रेंड्स, मैं फर्टिलाइज़र की बात करूं तो मैंने जब इन्हें मिट्टी बनाई थी उसी समय मैंने अच्छी मात्रा में इसमें गोबर की खाद मैंने मिला दी थी। उसके बाद से मैंने लिक्विड फॉर्म में ही इसे खाद दी है और वो भी एक दो बार ही दी है, बहुत ज़्यादा मैं खाद नहीं देती हूँ। तो लिक्विड फॉर्म में मैंने इन्हें खाद दी है। फंगिसाइड का मैं स्प्रे इस पर करती रहती हूँ क्योंकि फंगस की प्रॉब्लम गजानियाज में अक्सर देखने को मिलती है और बारिश के बाद तो ये प्रॉब्लम बहुत बढ़ भी जाती है। तो ये देखिए बहुत ही बेहतरीन फ्लावरिंग इसमें है। तो ये देखिए एक रंग ये है, ये नारंगी सा रंग है, बहुत ही सुंदर। एक ये देखिए इसके किनारे सफ़ेद है और बीच में ये पीला है। और ये वाला देखिए कितने सारे इसमें फूल खिले हुए हैं, बहुत ही सुंदर जो देखने में लग रहे हैं। ये देखिए बहुत ही खूबसूरत ये गजानिया। इसके बाद में चलती हूँ तो यहाँ पर पेंसी भी हमारा साथ अभी तक दे रहा है।
और फ्रेंड्स, पेंजी का केवल एक यही पौधा मेरे पास बचा है जो कि मेरा साथ अभी तक दे रहा है। यहाँ पर वर्बीना है, श्वेत रंग का, श्वेत ही रंग का ये पिटूनिया है जो देसी वैरायटी है। तो देसी वैरायटी और ये स्वतः उगा हुआ पौधा है फ्रेंड्स, पिछले वर्ष के बीजों के माध्यम से स्वतः उगे हैं, मैंने इन्हें नहीं लगाया। ये डैंथस आप देख सकते हैं, बहुत ही सुंदर तरीके से खिल रहे हैं। ये देखिए, ये भी फ्रेंड छः प्लांट, छः या सात प्लांट्स मेरे पास हैं। ये देखिए, बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग इन सभी में चल रही है, बहुत ही सुंदर और सभी डिफरेंट शेड्स हैं। ये वाला देखिए गुलाबी रंग का कितना सुंदर ये लग रहा है। तो इस तरीके से पांच प्लांट यहाँ पर रखे गए हैं मेरे। इससे आगे की तरफ मैं चलती हूँ फ्रेंड्स, तो यहाँ पर लाल रंग के जेरेनियम भी मेरे खिले हुए हैं। ये देखिए, बड़े से टब प्लांटर में मैंने इन्हें लगाया है। उसके साथ ही यहाँ पर कॉप्सकॉम की एक वैरायटी है जिसमें कि फ्लावरिंग शुरू हो गई है। उससे नीचे आऊँ मैं तो यहाँ पर सिलोशिया के ये प्लांट्स, जो कि पिछले वर्ष मैंने सिलोशिया ये वाला मैंने परचेज़ करके लगाया था, उसके सीड से ये स्वतः ही उगे हैं इस वर्ष, तो इनको मैंने अलग-अलग लगा दिया है। तो ये देखिए, और ये फ्रेंड्स देखिए, ये कैलेंडुला के सीड्स, क्योंकि इसमें मैंने कैलेंडुला लगाया था, तो देखिए कैलेंडुला और यहाँ पर ये वर्बीना भी उगा हुआ है। तो ये देखिए इस तरह से, और ये छोटे-छोटे प्लांट्स मुझे नहीं समझ आ रहा है। ये देखिए, ये सनफ्लावर भी मुझे नहीं लग रहे, तो ये वीड है, शायद इसे मैं निकाल दूंगी। यहाँ पर कलांचों की कुछ कटिंग्स मैंने लगाई हैं अलमंडा के प्लांटर में। इसके साथ ही फ्रेंड्स ये कोलियस के कुछ प्लांट्स, ये देखिए जो स्वतः ही उगे हुए हैं। मेरे पुराने मित्र ये अवश्य जानते होंगे, जिन्होंने मेरे पिछले वर्ष की वीडियो देखी कि मेरे पास कोलियस की पिछले वर्ष लगभग चौदह से पंद्रह वैरायटीज़ मेरे पास कोलियस की थी, और इस वर्ष मैं उन्हें कुछ कारणवश मैं बचा नहीं पाई, थोड़ा लापरवाह हो गई थी। लेकिन जिस चीज़ को शिद्दत से हम चाहते हैं तो वो हम हमें बिल्कुल हमसे दूर नहीं जा सकती, ऐसा मुझे लगा है ये कोलियस को देख करके कि सारे के सारे कोलियस और सारे के सारे बिल्कुल डिफरेंट शेड्स में ये हैं। तो मुझे लग रहा है कि सारे के सारे बच मेरे जाएंगे कोलियस, और इनको मैं अच्छे से केयर आगे करूँगी। तो कोलियस बहुत सारे मेरे जगह जगह लगे हैं और कुछ मैंने कटिंग्स भी लगाई हैं। ये आप देख सकते हैं, ये सारी कटिंग्स मैंने लगाई हैं। ये देखिए यहाँ पर भी, और ये काफ़ी अच्छा कोलियस का मेरा प्लांट जिसे कटिंग के द्वारा मैंने तैयार किया है। यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये बहुत ही सुंदर पुष्प देने वाला ये थनबर्जिया का प्लांट है फ्रेंड्स। ये कटिंग के माध्यम से मैंने इसे तैयार किया है। आप देखिए इस तरह के बैंगनी रंग के पुष्प और उसके बीच में पीला रंग का रंग जो होता है बहुत ही सुंदर इस पुष्प को बनाता है। ये इसकी कलियां हैं। तो ये देखिए मैंने कटिंग के माध्यम से ये पौधा तैयार किया है। इसका मदर प्लांट भी मेरे पास है। मदर प्लांट छोटा रह गया और ये कटिंग के माध्यम से मैंने लगाया तो ये काफ़ी बड़ा हो गया है। मैं आपको मदर प्लांट भी इसका दिखा देती हूँ। चलिए इस तरफ को देखिए, मैंने स्प्रे में कर रही थी। ये देखिए, ये इसका मदर प्लांट है। और इस पौधे को भी फ्रेंड्स आप छोटी सी कटिंग के माध्यम से भी लगा सकते हैं। मैं आपको बता देती हूँ, देखिए इस तरह की कटिंग आप लेंगे, उसको आप वेल ड्रेन सॉइल में लगा करके एक दो दिन शेड एरिया में रख लें। उसके बाद आसानी से आपका ये पौधा अभी भी आप लगाना चाहें लगा सकते हैं। पिटूनिया देसी वाला इस पौधे को आप फ्रेंड्स अगर आप ये स्वतः उगा हुआ पौधा है, इसको अगर आप सपोर्ट देंगे तो ये एक वाइन के शेप में भी बढ़ सकता है। बहुत ही सुंदर फूल इसके होते हैं, बहुत हार्डी प्लांट होता है। और फ्रेंड्स ये जेरेनियम आप देख सकते हैं, बहुत ही सुंदर गुच्छे में फूल देता है और कटिंग के माध्यम से मैंने इसे तैयार किया है। आप छोटी सी कटिंग लेकर के, और बहुत हार्डी प्लांट है, मैंने इसकी कटिंग लेकर के लगभग 10 दिन तक उसको ऐसे ही रखा, मिट्टी में नहीं डाला, लेकिन वो बहुत अच्छे से 10 दिन बाद मैंने उसे लगाया, वो पनप गई है। इसके साथ ही फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है पेंटास। तो पेंटास भी बहुत ही सुंदर फूल देने वाला पौधा है। इस तरीके से गुच्छों में इसके पुष्प आते हैं। मेरे पास फ़िलहाल ये एक ही रंग है, लेकिन मैं नर्सरी गई थी तो वहाँ पर मैंने इसके विभिन्न रंग देखे हैं। और फ्रेंड्स इसे आप कटिंग के माध्यम से भी आसानी से अपनी बागवानी में लगा सकते हैं। और इस तरफ मैं आऊँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टिकोमा, ये गॉम्फ्रेना है, इसमें भी फूल खिलने लगे हैं। उसके साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं टिकोमा पीले रंग वाला है, ये मेरे पास एक ही वैरायटी है। तो ये भी देखिए बहुत सुंदर तरीके से खिल रहा है। और इस तरह से फ्रेंड्स ये गेंदे के पुष्प अभी नहीं आए हैं, लेकिन जगह-जगह ये पौधे अपने आप ही उगे हुए हैं। तो इन सभी को मैंने कुछ को लगा दिया है, कुछ को लगाना भी बाकी है। वर्बीना का ये रंग देखिए कितना सुंदर ये लग रहा है, बेबी पिंक कलर है ये। तो ये देखिए कितना सुंदर है। तो ये भी अभी चल रहा है तो मैंने इसे रहने दिया है। उसके साथ ही फ्रेंड्स ये स्थल कमल है, सिंगल पेटल में ये है। देखिए बहुत ही सुंदर इसका रंग होता है। और स्थल कमल का जहाँ तक कहते हैं कि रंग परिवर्तन होता है, तो मुझे नहीं पता है कि कौन सी वैरायटी है इसका, तो कोई रंग परिवर्तित नहीं होता है। उसके साथ ही फ्रेंड्स ये आयरिश प्लांट है जो कि बहुत ही सुंदर फूल दे रहा है बैंगनी रंग के। इसके साथ ही फ्रेंड्स यहाँ पर कुछ पिटूनिया मेरे अभी तक साथ निभा रहे हैं, ये देखिए। लेकिन ज़्यादा समय तक इनको रखना भी अब ठीक नहीं, क्योंकि प्लांटर्स की दिक्कत हमेशा गार्डनर्स को होती ही है। तो ये थी मेरी आज की शेयरिंग फ्रेंड्स। अगर आप सभी मित्रों को पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए। एक नई शेयरिंग के साथ आपसे फिर मिलती हूँ। तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद आप सभी मित्रों का। Happy gardening.